हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि सभी प्यारे बच्चे स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे और बेसब्री से वेट कर रहे होंगे नेक्स्ट लेक्चर का। तो बच्चों हम लोग पढ़ रहे थे विद्युत आवेश और क्षेत्र, जिसमें बच्चों हम लोग अब तक चार लेक्चर सक्सेसफुली कंप्लीट कर चुके हैं और ये है आपका पांचवा लेक्चर, जिसमें हम लोग बच्चों बेसिकली विद्युत क्षेत्र के बारे में बात करने वाले हैं। तो अब तक हमने आवेशों के बारे में बहुत सारी बातें करी, राइट। अब बच्चों बारी है विद्युत क्षेत्र को समझने की। तो आज का जो लेक्चर है वो टोटली बेटा जी डिपेंड रहने वाला है विद्युत क्षेत्र पर, उसको ही हम लोग समझेंगे। तो आ, जितने लोग पहली बार इस लेक्चर को देख रहे हैं, मैं आपको एक बार इंफॉर्मेशन दे दूं कि अगर आपने अब तक इस चैप्टर के बाकी लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आज ही Doubtnut class twelfth Hindi medium को Subscribe कर लीजिए बच्चा, क्योंकि हम लोग थ्रू आउट द ईयर यहीं पर ही क्लासेस करने वाले हैं। तो सारे आपको बेटा जितने भी लेक्चर्स हैं वो यहीं पर ही आपको अवेलेबल हो जाएंगे। I know very well कि आप लोग बहुत दिन से वेट कर रहे थे Physics के लेक्चर का। आ, बच्चे एक्चुअली क्लास टेंथ के बोर्ड एग्जाम्स चल रहे थे, अलग अलग सेगमेंट में एग्जाम्स चल रहे थे। सो आपको पता है कि रुचि मैम वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बिजी थी, तो बच्चों थोड़ा सा बेटा बीच में ये ब्रेक आ गया, बट डोंट वरी, अब आपको क्लासेस बेटा रेगुलरली मिलने वाली हैं। रेगुलर मिलेंगे क्लासेस, रेगुलर बेटा जो है आपको गाइडेंस मिलेगा, आपको इवन लाइव क्लास भी हम लोग जल्दी स्टार्ट करने वाले हैं। So no worry, you just have to subscribe this channel. और अगर आपने बच्चों अब तक इस लेक्चर के, इस चैप्टर के बाकी लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो बच्चों जा करके तुरंत के तुरंत बेटा फटाफट से देख लेना है। अगर बच्चों मैं आपको बताऊं तो देखो बेटा ये है हमारा Physics के बेटा पूरे पांच बेटा वीडियो आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। यहाँ बच्चों आपको करना क्या है बेटा, सारे के सारे बेटा जो है आपको लेक्चर्स देख लेने हैं, राइट। तो हम क्या करेंगे बच्चों, बाकी के जितने भी बेटा जो है लेक्चर्स हैं वो हम क्या करेंगे, देख लेंगे, ठीक है। तो बच्चों आपको जो है इसके चार लेक्चर मैं पढ़ा चुकी हूँ, वो चारों लेक्चर सबसे पहले कंप्लीट करने हैं। देन बच्चों हम क्या करेंगे बेटा, देन हम जो है इस लेक्चर को स्टार्ट करेंगे, राइट। और इस चैनल पे ही आपको सब कुछ मिलेगा बेटा, आपको गाइडेंस मिलेगा, आपको ईच एंड एवरीथिंग प्रोवाइड मैं करूंगी, ठीक है। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। एंड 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 आपको हर एक वीडियो के बेटा जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में होमवर्क का लिंक मिलता है, तो होमवर्क अटेम्प्ट करना ना भूलें, बिकॉज बच्चों होमवर्क आपको ये बताता है कि आपने क्लास को कितना सिंसियरली देखा है। और मैंने आपको बोला भी है कि अगर क्लास ट्वेल्थ में अच्छा स्कोर करना है तो हमें क्या करना होगा, स्टार्टिंग से ही अपने notes बनाने होंगे, स्टार्टिंग से ही हमें अपने लेक्चर्स को देखना होगा, स्टार्टिंग से ही हमें क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी होगी एंड बार बार रिपीट मोड पे रिवीजन भी करना होगा। तो चलिए बच्चे स्टार्ट करते हैं। एक बार बेटा मैं जो है आपको आज का जो लेक्चर है उसके बारे में बता दूं कि बेटा हम लोग आज के लेक्चर में किन किन चीजों पे फोकस करने वाले हैं। तो बच्चों सबसे पहले बेटा हम लोग विद्युत क्षेत्र को समझेंगे, क्या होता है विद्युत क्षेत्र, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता से क्या समझते हैं और क्षेत्र रेखाएं क्या होती हैं, क्षेत्र रेखाओं के गुणधर्म क्या हैं। तो बच्चों कहने का मतलब यह है कि आज की क्लास से आपके चार नंबर तो पक्के हो जाएंगे, क्योंकि बोर्ड अलग अलग बेटा जो है सवाल पूछता है, ठीक है। एंड बच्चों हम लोग न्यूमेरिकल्स भी करेंगे, डोंट वरी। सो स्टार्ट करते हैं बच्चों। सबसे पहले एक बार क्विक क्विक रिवीजन करेंगे कि हमने अब तक क्या क्या कंप्लीट कर लिया है, ताकि आप लोगों को भी अगर रिकॉल हो जाए। तो बच्चों सबसे पहले हमने क्या पढ़ा था बेटा, कूलाम का नियम पढ़ा था। बच्चों में पता है कि यार देखो हमेशा अगर कहीं पर भी कहीं पर भी दो आवेश स्थित होंगे तो क्या होगा, वो आपस में एक दूसरे के ऊपर फोर्स अप्लाई कर रहे होंगे, बल लगा रहे होंगे। अब बच्चों ये बल आकर्षण बल भी हो सकता है, प्रतिकर्षण बल भी हो सकता है, लेकिन भैया बल जरूर लगेगा। अब जो ये बल की वैल्यू है वो कैसे निकलती थी, तो इसके लिए बच्चों हमारे कूलाम साहब आए और इन्होंने एक बहुत ही प्यारा सा नन्हा मुन्ना सा एक फॉर्मूला दिया, जो कि बच्चों हमने पढ़ रखा है, F equals to K Q one Q two upon R square, right. And बच्चों इसका ही हमने एक और फॉर्मूला देखा था कि K की वैल्यू क्या होती है, one upon four pi epsilon naught होती है। तो बच्चों यहां से हमारे पास एक और फॉर्मूला आ गया कि भाई F equals to one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square. बच्चों इससे हमें साफ साफ पता चलता है कि जो ये कूलाम बल है या जो ये फोर्स हमारे आवेश एक दूसरे के ऊपर अप्लाई कर रहे हैं वो किस किस पर बेटा निर्भर करेगा, वो निर्भर करेगा किस पर, आवेशों की वैल्यू के ऊपर और उनके मध्य की दूरी के ऊपर। दूरी जितना बढ़ाते जाओगे जो ये बल है वो इतना ही घटता जाएगा, दूरी जितना कम रहेगी बच्चों ये बल उतना ही ज्यादा लग रहा होगा। ये तो हो गई पहली बात। बच्चों अब आपको अगर याद हो तो मैंने क्या बताया था कि जो ये कूलाम बल उन्होंने निकाला था, जो ये कूलाम जी ने जो नियम दिया था बच्चों असल में इन्होंने किसके लिए दिया था, बिंदु आवेशों के लिए दिया था। किसके लिए बेटा, बिंदु आवेश के लिए। बेटा किसके लिए, बिंदु आवेश के लिए, राइट। और आपको ये याद रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है बच्चों, बिकॉज आज की जो क्लास में लोग पढ़ रहे होंगे तो वहां पर ही बेटा हम लोग बिंदु आवेश ही ले रहे होंगे, परीक्षण आवेश ही ले रहे होंगे, राइट। तो बच्चों ने बिंदु आवेश के लिए ही जो है लिया हुआ था। अब अगर आपको याद हो, याद तो ऐसे होगा नहीं है ना, अगर जिसने लेक्चर देखा होगा उसी को याद होगा, फिर जिसने रिवाइज किया होगा उसको याद होगा। अगर आपको याद हो तो मैंने क्या बोला था कि भैया उन्होंने ये निर्वात में काम किया था, निर्वात में दोनों आवेशों को Q1 Q2 आवेश को क्या करा, एक दूसरे से आर दूरी पर रखा एंड ये फॉर्मूला निकाल दिया। अब हम क्या करने वाले हैं, हमने क्या किया, हमने जो है एज इट इज अपना सिस्टम उठा करके किसी दूसरे मीडियम में डाल दिया। अब बच्चों फोर्स तो अभी भी अप्लाई हो रहा होगा, फोर्स तो अभी भी लग रहा होगा। अब बेटा वो जो हमारा बल लगेगा बेटा उसे हम क्या कहते हैं बच्चों, उससे हम बोलते हैं एफ एम। बेटा क्या बोलते हैं, एफ एम बोलते हैं। बच्चों अगर मैं एफ एम बोलूं तो एफ एम का मतलब क्या होता है बेटा, एफएम का मतलब होता है कि भाई उस माध्यम में कितना बल लग रहा है। भाई आपने मान लो लेट सपोज कि कांच में डाल दिया, मान लो आपने जो है जल में डाल दिया, मान लो आपने तेल में डाल दिया। अब बच्चों जो ये फोर्स अप्लाई हो रहा है वो कितना हो रहा है, तो बच्चों हमने इसका ही फॉर्मूला निकाला था कि भाई सिंपल सा, जैसे हमारे पास बच्चों देखो Q1 Q2 की वैल्यू तो बदलेगी नहीं बेटा, आर हमने बदला नहीं है, सिर्फ और सिर्फ बच्चों क्या बदल जाएगा बेटा, ये है निर्वात की आपेक्षिकशीलता, और बच्चों यहाँ पर बेटा क्या हो जाएगी, माध्यम की आपेक्षिक विद्युतशीलता। तो बच्चों हमारे पास क्या आ जाएगा, one upon four pi epsilon Q one Q two upon R square. बेटा उसके लिए इतना ही फर्क आएगा, इतना ही बच्चों हमारे पास फर्क आ जाएगा, ठीक है। ये बेटा क्या है, अपसाइलन बेटा क्या है, ये है बच्चों माध्यम की विद्युतशीलता, राइट। अब बच्चों अगर आपको याद हो, याद तो होगा नहीं है ना, <laughs> सच सच बताओ याद नहीं है ना तुम लोगों को। <laughs> अगर आप लोग बच्चों याद हो तो हमने एक चीज पढ़ी थी कि F upon F M equals to क्या होता है, अपसाइलन अपॉन अपसाइ, इसको अपसाइलन आर लिख लो, simple epsilon R, right, epsilon R लिख लो। तो F upon F M equals to क्या हो जाएगा, अपसाइलन आर हो जाएगा, जो कि बच्चों क्या है, आपेक्षिक विद्युतशीलता है, ठीक है। या बेटा इसे हम क्या बोलते हैं, परावैद्युत नियतांक भी कहते हैं। इफ नहीं याद है देन मैं रिकॉल करा देती हूँ, परावैद्युत नियतांक भी कहते हैं। एंड गाइस बहुत ही इंपॉर्टेंट थिंग है, आपको याद होनी चाहिए कि जो ये एफ एम होगा बच्चों, जो ये हमारा एफ एम होगा वो सदैव क्या होगा, छोटा होगा। किससे बेटा, निर्वात में लगने वाले बल से। Important point to be noted, इसमें स्टार लगा लो, इसमें बिंदी लगा लो कि भैया माध्यम में जो बल होगा वो हमेशा ही कम लग रहा होगा और बेटा निर्वात में हमेशा बल ज्यादा लग रहा होगा, राइट। अब बच्चे इसके बाद हमने क्या पढ़ा था बेटा, बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट सीखा था, आवेशों का अध्यारोपण। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि एक आवेश पर कोई जो है, जो है एक ही बल कार्य कर रहा हो, अलग-अलग आवेशों के द्वारा भी बल लगाया जा सकता है। बिल्कुल वैसे ही जैसे बच्चों हम लोग क्लास नाइन्थ में पढ़ते हैं, संतुलित और असंतुलित बल जब निकालते हैं या किसी भी वस्तु पर लगने वाले परिणामी बल को जब निकाला जाता है तो हम बच्चों क्या करते हैं बेटा, हम जो है उस पर लगने वाले सभी बलों का सदिश रूप लेते हैं, सदिश योग करते हैं, देन हम लोग निकालते हैं कि भैया कितना बल लग रहा है। बच्चों बिल्कुल वैसे ही आवेशों के अध्यारोपण का सिद्धांत क्या है भैया, आवेशों के अध्यारोपण का सिद्धांत कुछ नहीं है, बस इतना, अगर आपको किसी भी आवेश के ऊपर निकालना है कि भाई इस पर कितना जो है बल लग रहा है, तो आपको करना क्या होगा, जितने भी उस पर बल कार्य कर रहे हैं सबका सदिश योग लिख डालो, तुम्हारे पास जो है उस बिंदु आवेश पर लगने वाला बल की वैल्यू हो जाएगी। Simple, vector F equals to vector F one plus vector F two plus vector F three. ये बच्चों क्या हो गया, आवेशों का अध्यारोपण का सिद्धांत हो गया। अब मैंने अब तक जितना ही पढ़ाया बच्चों, ये तो सिर्फ और सिर्फ रिवीजन था, दस मिनट रिवीजन कर लिया, एंड दस मिनट बच्चों रिवीजन के लिए मोर देन सफिशिएंट है। एंड बच्चों हम लोग स्टार्ट करते हैं बिल्कुल नया चैप्टर जो कि है विद्युत क्षेत्र। अच्छा बच्चों देखो, विद्युत को तुम हटा दो, एरिया से क्या समझते हो? What do understand by area? जैसे कि हमारा एरिया क्या है, हम भैया कानपुर के हैं, तो जब हम कानपुर में होते हैं, है ना, तो हम कहते हैं भैया अब हमको कोई डर नहीं है कि अब हम हमारे एरिया में है ना, ये हमारा एरिया है, ये हमारा एरिया है, है ना। बच्चों अब उसका मतलब क्या है? उसका मतलब ये है कि मुझे पता है कि अगर मैं उस मोहल्ले के अंदर अंतर अंदर हूं तो जितने भी लोग हैं मेरा उन पर प्रभाव होगा ही होगा, राइट। जैसे ही मैं उस मोहल्ले के बाहर निकलती हूँ मुझे कोई नहीं जानता, भैया दिल्ली में आ गए तो कोई नहीं जानता है, है ना, और बिल्कुल चुपचाप निकल जाते हो। वहीं अगर कानपुर में हो, अगर मान लो कोई भी कुछ भी मान लो गलती से मान लो अगर गाड़ी लग जो है ठोकर लग जाए तो वहीं पे उतर के बेटा क्या बोलते हैं उसको थपड़िया दो, क्योंकि वो अपना एरिया है, है ना। समझ तुम तुम इसको रिलेट करो, है ना बच्चों। देखो आपको अपनी लाइफ से रिलेट करना है, Physics is all about आपके आसपास क्या चल रहा है, राइट। अब बच्चों जैसे कि मैं आपको एक और छोटा सा एग्जाम्पल देती हूँ। लेट सपोज कि मैं पढ़ा रही हूँ और मेरी क्लास में हजार बच्चा बैठा हुआ है, ठीक है। अब देखो यार ये तुम भूल जाओ कि किस पर कितना प्रभाव पड़ रहा है मेरा। जो ऑब्वियस बात है, जो आगे वाले होंगे वो बिल्कुल ध्यान से सुन रहे होंगे, उनको पता होगा कि अगर मैम की जो है पूरी नज़र तो आगे चली जाएगी, अगर जरा से भी तीन पाँच करेंगे तो मैडम जी यहीं पर लपड़िया देंगे। लेकिन जो पीछे वाले बंदे होंगे उन पर थोड़ा सा प्रभाव कम होगा, दूरी बढ़ रही है, प्रभाव कम होगा। अब बच्चों क्या होगा, जो हमारे जो पीछे वाले बच्चे हैं वो भैया थोड़ा सा जो है दुब दबा करके क्या कर लेंगे, खाना भी खा रहे होंगे, हो सकता है पीछे फोन वोन भी चला लेते हों, ठीक है, बट प्रभाव तो मेरा होगा। तो यानी कि जो मेरा प्रभाव है, अगर मैं एक डांट लगाऊंगी तो उस क्लास के जितने ही बच्चे, जितना भी बच्चा उसके अंदर बैठा हुआ है वो हर बच्चा मेरी बात सुन लेगा और तुरंत वहीं पर एक्टिव हो जाएगा। बट अब उस क्लास के बाहर मान लो 10-20 बच्चे टहल रहे हैं, कॉरिडोर में 10-15 बच्चे टहल रहे हैं, तो क्या मेरा प्रभाव उन बच्चों पर होगा? नहीं होगा। तो मेरा एरिया क्या हुआ? मेरा एरिया हुआ वो क्लास के अंदर, जिस पर हर बच्चे पर क्या हो रहा है, मेरा बल काम कर रहा है, मेरा फोर्स काम कर रहा है, मेरा प्रभाव नजर आ रहा है। बच्चों बिल्कुल वैसे ही विद्युत क्षेत्र क्या है बच्चों, विद्युत क्षेत्र का मतलब साधारण सा है कि भैया हमारा जो आवेश को अगर मैंने रखा तो उस आवेश के चारों ओर अगर आप किसी और आवेश को लेके आओगे तो उस पर उसका प्रभाव, उसका बल जो है दिखाई देगा, उसका प्रभाव नजर आ रहा होगा। मतलब बल तो लग ही रहा होगा, प्रतिकर्षण लगे आकर्षण लगे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक। पहली चीज। दूसरी चीज बच्चों आप थोड़ा समझो कि लेट सपोज कि यार तुम्हें इसको एग्जाम्पल समझाने के लिए मैं तुम्हें थोड़ा सा थोड़ा सा पीछे लेके जाऊंगी। जब मैंने आपको पढ़ाया था न्यूटन का क्रिया प्रतिक्रिया नियम, देखो कूलाम बल जो क्या है, एक प्रकार का न्यूटनीय बल है, न्यूटनीय फोर्स है, राइट। तो न्यूटन के जितने भी नियम है उस पर अप्लाई होंगे ही होंगे। तो बच्चों कहने का तात्पर्य यह है कि जैसे अगर आपको याद हो तो मैंने क्या बोला था कि अगर एप्पल सेब अगर धरती पर गिरा, ठीक है, तो न्यूटन की क्रिया प्रतिक्रिया नियम के अनुसार पृथ्वी भी बल लगा रही है, पृथ्वी भी फोर्स अप्लाई कर रही है, ठीक है, और एप्पल भी कहीं ना कहीं क्या कर रहा होगा, पृथ्वी के ऊपर बल अप्लाई कर रहा होगा। बट चूंकि यहाँ पर ऊंट के मुंह में जीरे की बात हो गई है ना, हम लोग क्या है बच्चों, पृथ्वी की तुलना में नगर, मतलब पृथ्वी की तुलना के में नगण्य है। ऐसा नहीं कि हम प्रभ-, हम अपना फोर्स अप्लाई नहीं कर रहे बच्चों, हम भी फोर्स अप्लाई करते हैं, बट चूंकि बच्चों हमारा उस प्रभाव दिखता नहीं है, हमारा बल नजर नहीं आता, पृथ्वी का बल नजर आ जाता है, इसलिए बच्चों हम लोग क्या है बेटा, हम चलो धरती से जुड़े हुए हैं, है ना, धरती से जुड़े हुए लोग हैं बच्चों। बिल्कुल वैसे ही कि जब मैं क्या करूंगी, जब बेटा मैं किसी बड़े आवेश के साथ में कोई छोटा मालूम है आवेश ले आई, अब क्या होगा, जो बड़े आवेश का जो बल है वो उसका प्रभाव हमें साफ-साफ उस परीक्षण आवेश पर दिख रहा होगा। ऐसा नहीं है कि वो बिंदु आवेश उस बड़े फोर्स, अ, बड़े आवेश पर बल नहीं लगा रहा होगा, लगा वो भी रहा होगा, बट उसका नजर नहीं आएगा, बेचारा छोटा है, नन्ना मुन्ना है, कहाँ नजर आएगा, राइट। तो इतनी बेटा ओवर ऊपर ऊपर की मैंने बातें समझा दी हैं। आज जरा डेफिनेशन लिखते हैं और फिर आपको और चीजें क्लियर हो जाएंगी। notes बनाते चलना, मैं जो बोल रही हूँ वो सुनना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बिकॉज बच्चों यहीं पर ही आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होता है। यहाँ पर जो बताऊंगी, जो भी समझाया हुआ है बस वो यहीं पर लिखा होगा, राइट। तो अब आप देख लो कि आपको लिखना है कि भैया समझना है, ठीक। चलो आ जाओ, तो जरा लिखते हैं बेटा। तो लिखो फटाफट से, किसी आवेश के चारों ओर का, किसी आवेश के, किसी आवेश के चारों ओर का वह क्षेत्र, किसी आवेश के चारों ओर का वह क्षेत्र जिसमें, जिसमें, जिसमें किसी आवेश को रखने पर, को रखने पर वह बल का संसूचन करे या बल का अनुभव करे। बहुत ही साधारण सी बेटा परिभाषा लिखवा रही हूं, अनुभव करे उसे विद्युत क्षेत्र कहते हैं, उसे विद्युत क्षेत्र कहते हैं। क्या इतनी बात सबको समझ में आ गई है? आसान था। आवेश के चारों ओर का वह क्षेत्र जिसमें हम क्या कर रहे हैं, आवेश को रखने पर वह बल का अनुभव कर रहा है, क्या कहलाएगा, विद्युत क्षेत्र कहलाएगा। अब बच्चों यहां पर हम लोग आएंगे एक दूसरे टॉपिक पर जिसका नाम है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता।
इंग्लिश वर्ड भी सीख लो, क्या बोलते हैं? Intensity of electric field, intensity of, intensity of electric field, या बोल सकते हो स्ट्रेंथ ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड, कुछ भी बोल दो, बात एक ही है। आ जाओ जस्ट समझो बच्चों, लेट सपोज, देखो मैंने अभी आपको जस्ट समझाया था, बस सेम चीज यहाँ पे लिख रही हूँ बच्चों। लेट सपोज मैंने क्या किया, कोई एक धन आवेश लिया है और मान लो बेटा ये जो है क्यू धन आवेश, एक बड़ा सा क्यू जो है आवेश है, बिल्कुल जो है बड़ा सा बेटा क्या है, धन आवेश है। और बच्चों लेट सपोज बेटा ये उसका एरिया है, एरिया बोले तो अगर मैं यहाँ पर किसी भी आवेश को आके रखूंगी तो क्या होगा, उस पर उसका इस बड़े वाले का प्रभाव नजर आ रहा होगा। अब मैं क्या करूंगी, मैं एक परीक्षण आवेश लेकर आने वाली हूँ। परीक्षण आवेश बोले तो बिंदु आवेश लेके आने वाले। बेटा लेट सपोज का नाम मैंने रख दिया क्यू नॉट। ये क्या है बच्चों, ये है परीक्षण आवेश है, ठीक है, परीक्षण आवेश। बच्चों तुम्हें इतनी सी बात अब तो क्लियर हो गई होगी कि जो ये, जो बेटा ये ध-, जो ये बड़ा वाला जो क्यू है, जो ये बेटा बड़ा वाला जो धन आवेश है, इसका प्रभाव हमें क्यू नॉट पर दिख रहा होगा। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि जो हमारा क्यू नॉट है वो नल्ला है, ऐसा बिल्कुल नहीं है, वो भी फोर्स अप्लाई कर रहा होगा, बट डिफरेंस दोनों में इतना सा है भैया कि इसका प्रभाव नजर आ रहा होगा, क्यू नॉट का प्रभाव नजर नहीं आ रहा होगा, क्योंकि इसका परिमाण बच्चा क्या है, बहुत ही नन्हा है, परिमाण बहुत ही छोटा है। लिख लो यहाँ पर, परिमाण असल में सूक्ष्म है, परिमाण अत्यंत सूक्ष्म है। परिमाण क्या है बच्चों, अत्यंत सूक्ष्म है। क्या इतनी सी बात आपको समझ में आ गई है? इतनी बात समझ में आ गई है? अगर इतनी सी बात समझ में आ गई है तो बच्चों अब जरा हम लोग लिखेंगे किसकी डेफिनेशन। बेटा अब हम यहाँ पर डेफिनेशन लिखेंगे विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। बेटा असल में तीव्रता का मतलब क्या है कि इस एकांक आवेश पर जितना बल का प्रभाव नजर आ रहा होगा, एकांक आवेश पर लगने वाला जो बेटा बल है वो क्या कहलाएगा, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। भाई इस पर जितना ज्यादा हम जितना ज्यादा फोर्स फील कर पा रहे हैं वही तो इंटेंसिटी है, राइट। तो बच्चों बिल्कुल सेम सी, बिल्कुल सिंपल सी साधारण सी परिभाषा लिख लो यहाँ पर, पहले परिभाषा हेडिंग लगा लो, है ना, परिभाषा। तो बेटा परिभाषा क्या है, तो परिभाषा है कि एकांक आवेश पर, एकांक आवेश पर लगने वाला बल, लगने वाला बल विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहलाती है। एकांक आवेश पर लगने वाला बेटा जो बल है वो क्या कहलाता है? विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहलाती है या कहलाता है, राइट। अब बच्चों इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा? तो बच्चों फॉर्मूला जो है जरा ध्यान से देखिएगा बेटा, इंटेंसिटी को हम किससे रिप्रेजेंट करेंगे? ई से रिप्रेजेंट करेंगे। बेटा ई बोले तो बेटा ई बराबर क्या हो जाएगा? तो बच्चों सिंपल सा है, जहां पर आ जाए एकांक आवेश बेटा समझ जाओ कि उसको जाना है नीचे, तो ई बराबर बच्चों क्या हो जाएगा? एफ अपॉन क्यू नॉट आ जाएगा। बच्चों चूंकि असल में यहां पर मैं थोड़ा सा चेंज करूंगी, क्यू नॉट बहुत ही छोटा है, बहुत ज्यादा छोटा है बेटा, टेंड्स टू जीरो, मतलब कि लगभग नगण्य है। तो बच्चों मैं लिमिट क्या लगाऊंगी, इसको मैं ऐसे लिख सकते हैं ई बराबर लिमिट क्यू नॉट बच्चों लगभग ही जीरो है, तो बेटा क्या हो जाएगा? ई बराबर F upon Q naught, right. इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं और इसको ऐसे भी लिखा जा सकता है, ई बराबर एफ अपॉन क्यू नॉट, दोनों ही फॉर्मूलेज बिल्कुल सही हैं, राइट। अब बच्चों आते हैं एक और जो है आ, अच्छे से फॉर्म जो है इसके फॉर्मूले के ऊपर तो समझना बेटा। जैसे ही मैं लिखती हूँ बेटा, जैसे ही मैंने क्या लिखा, जैसे बेटा मैंने लिखा E बराबर एफ अपॉन क्यू नॉट, तो बच्चों चूंकि वी नो वेरी वेल कि जो बल है वो कैसी राशि है, सदिश राशि है। चूंकि बेटा जो हमारा इंटेंसिटी है, जो बेटा विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है, वो किस पर निर्भर कर रही है, इसी बल पर निर्भर कर रही है बच्चों। दैट इज वाई हम क्या बोलते हैं कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता भी एक सदिश राशि है। मेरे शब्दों को बहुत ज्यादा ध्यान से सुनना, राइट। तो बच्चों मैं अब इसको सदिश रूप में लिखने वाली हूँ, और सदिश रूप में क्या करते हैं, सिंपल से एरो लगा देना है। तो क्या हो गया, E बराबर वेक्टर E बराबर क्या हो गया, vector F upon Q naught, ठीक है। ओहो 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 ओहो, यहां पर आ जाओ, थोड़ा लिख लेते हैं यहाँ पर, ठीक है, ताकि आपको याद रहे ना बेटा, बिंदी लगा के लिखना कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता तीव्रता एक सदिश राशि है, सदिश राशि है। एंड गाइस दिस इज उसका सदिश रूप। बच्चों समझ में आ रहा है ना, पूरा पूरा मजा आना चाहिए ना, ऐसे सोना नहीं है कि पता लगे लेक्चर में तुम लोग निन्नी निन्नी कर रहे हो, है ना, और पता लगे लेक्चर में तुम लोग बीच में जो है प्यार मोहब्बत कर रहे हो, बेटा पिटाई हो जाएगी, ठीक है। प्यार मोहब्बत से दूर रहना है, सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई करनी है। बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट चल रहे हैं बेटा, है ना। और इसके बाद जो बताऊंगी वो तो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके बाद जो बताऊंगी वो तो बोर्ड में नंबर दिलाएगा। तो समझ लो तुम्हें क्या चाहिए, तुम्हें बाबू का प्यार चाहिए या तुम्हें बोर्ड के नंबर चाहिए। बाबू के प्यार से नौकरी नहीं मिलेगी, बोर्ड के नंबर से नौकरी मिलेगी और नौकरी मिल जाएगी तो बाबू अपने पास अपने आप आ जाएगी, राइट। तो बिल्कुल फोकस यहाँ पे रखना है, है ना, वरना पिटाई हो जाएगी। <laughs> आ जाओ यहाँ पर। सो गाइस यहाँ पर मैंने लिख लिया। अच्छा आ जाओ यहाँ पर, एक चीज और समझते हैं बच्चों, इसकी दिशा कैसे होगी, दिशा कैसे होगी, बहुत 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 इंपॉर्टेंट बात। अगर आपका, आप कह सकते हो कि मैम हमारे पास आवेश तो दो प्रकार का है, हमारे पास धन आवेश भी है, हमारे पास ऋण आवेश भी है, तो आप ये बता दो कि भैया तीव्रता की दिशा किधर होगी। बच्चों बहुत बहुत इंपॉर्टेंट बात, दोनों के लिखवाऊंगी। ये धन आवेश है, देखो इससे ज्यादा तो टाइप का होगा नहीं, या तो धन होगा या तो ऋण होगा। बच्चों धनावेश के लिए यहाँ पे लिखो, तुम ना चुपचाप लिखो यहाँ पर कि धनावेश के लिए, धनावेश के लिए, लिए ई की दिशा, ई की दिशा एफ की दिशा में होती है, एफ की दिशा में होती है। कहने का तात्पर्य क्या है बच्चों, जिधर फोर्स लग रहा होगा उसी दिशा में बच्चों क्या होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी भी होगी, उसी दिशा में बच्चों क्या होगी, हमारी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी। और आप इसको ऐसे याद रख सकते हो कि ध-, जो, अ, हमारा धनावेश है, धनावेश के लिए जो दिशा होगी वो हमेशा बाहर की ओर होगी, ठीक है, हमेशा बाहर की ओर से दूर भाग रहा होगा ना, ऐसे बाहर की ओर होगी। यहाँ पे ये भी लिख लो, शॉर्ट फॉर्म में लिख लो, है ना, और बाहर की ओर होगी ना, दिशा कहाँ होगी, बाहर की ओर होगी, हमेशा बाहर की ओर। फॉर्मूला क्या हो जाएगा बच्चा, फॉर्मूला हो जाएगा बहुत प्यारा सा, बहुत आसान, वेक्टर ई बराबर vector F upon Q naught. याद हो गया? लेक्चर में याद भी हो जाना चाहिए ना, मजा आ जाए अगर ऐसा हो जाए तो, बाद में पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ रही है। आ जाओ ऋणावेश के लिए, ऋणावेश के लिए अब तो तुम लोग गेस कर ही सकते हो, ऋणावेश के लिए जो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता की जो दिशा है, की दिशा वो बल के विपरीत दिशा में होगी, बल के विपरीत दिशा में, विपरीत दिशा में, ठीक है। लेट सपोज कि फोर्स अप्लाई हो रहा है बाहर की ओर, तो बच्चों तीव्रता किधर होगी मुन्ना, अंदर की ओर होगी, है ना, ऐसे अंदर की ओर होगी, राइट। और इसको ऐसे याद रख सकते हो, और क्या होगी बेटा, अंदर की ओर दिशा होगी बेटा, किधर होगी दिशा, होगी अंदर की ओर, अंदर की ओर होगी दिशा।
ठीक है, प्लस के लिए बाहर की ओर और ऋणावेश के लिए माइनस के लिए अंदर की ओर। जब क्वेश्चन सॉल्व करेंगे बहुत काम आएगी ये चीज, ठीक है। अच्छा बच्चों एक चीज और यहाँ पर लिख लो फटाफट से। अगर मैं तुमसे बोलूं इसके लिए बेटा फॉर्मूला क्या आ जाएगा, तो बेटा बहुत ही प्यारा, बहुत आसान, बिल्कुल बेटा न्यारा सा बच्चा है, यहाँ पर कुछ नहीं करना है, माइनस का चिन्ह लगा लेना है तुम्हारे पास। देखो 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 फॉर्मूला आ गया। बताओ किसको डर लग रहा? डर तो नहीं लग रहा? वेक्टर ई बराबर माइनस का vector F upon Q naught हो गया, आ गया समझ में? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, सब में नोट कर लिया, एक एक पॉइंट बच्चों नोट करके चलना है। अब बच्चों इसके बाद चलते हैं बहुत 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 इंपॉर्टेंट कि इसकी भैया मात्रक क्या है, ठीक है। मात्रक क्या है, विमीय सूत्र क्या है, तो बच्चों हमें जो है बेटा जानना तो बेटा ये तो हमारा अधिकार ही है, है ना। Physics में मात्रक और बच्चों विमीय सूत्र बहुत ही इंपॉर्टेंट। आ जाओ, मात्रक बेटा क्या होगा, मैं तुम्हें रटवाऊंगी नहीं, तुमसे पूछूंगी। अगर E बराबर F अपॉन क्यू नॉट है तो इससे तुम्हें देख के क्या नजर आ रहा है बेटा? बल का मात्रक न्यूटन, आवेश का मात्रक कूलाम, यानी बच्चों मात्रक क्या हो जाएगा, तो बेटा मात्रक क्या हो जाएगा, तो E का जो मात्रक है बेटा हो जाएगा न्यूटन प्रति कूलाम। बताओ कितनों को दिक्कत, क्या किसी को दिक्कत, या इसको ऐसे लिख सकते हैं न्यूटन कूलाम इनवर्स लिख सकते हैं। किसी भी बच्चे को दिक्कत नहीं होनी चाहिए, है ना, दिक्कत यहां से बेटा होनी ही नहीं चाहिए। आ जाओ विमीय सूत्र और लिख लेते हैं ना बेटा, विमीय सूत्र, विमीय सूत्र या विमा देख लो। अब इसका एक और फॉर्मूला बन सकता है, बट वो हाँ हम लोग चैप्टर टू में पढ़ रहे होंगे, ठीक है, चैप्टर टू में पढ़ रहे होंगे। विमीय सूत्र बच्चों निकाल लेंगे, आसान है। कैसे निकालोगे बेटा? बल का विमीय सूत्र क्या होता है, एम एल टी की पावर माइनस का टू होता है, है ना, भूलना नहीं है। आवेश बेटा Q बराबर क्या होता है, तो बच्चों वी नो वेरी वेल कि Q बराबर होता है I इंटू टी, है ना। Q बराबर क्यूट है, ये ये क्या है, क्यूट है। क्यूट क्या है, Q बराबर I इंटू टी है, क्यूट याद रखना है, क्यूट, राइट। Q बराबर I इंटू टी। बेटा I का विमीय सूत्र क्या हो जाएगा, एच लिखते हैं, टाइम बच्चों ये हो गया, ऊपर भेज दो तो क्या हो गया, एम एल टी की पावर, अब ये ऊपर जाएगा तो माइनस का वन, तो बच्चों क्या हो गया, टी की पावर माइनस का थ्री और ए की पावर क्या हो जाएगा, माइनस का वन हो जाएगा। बच्चों दिस इज हमारा विमीय सूत्र, राइट। मजा आ गया? जल्दी बताओ, अगर कोई पूछ ले कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का विमीय सूत्र क्या होगा, कितना बच्चा बता पाएगा? सबको बताना है, कुछ भी टफ नहीं है, ठीक है, सबके सब बता के आएंगे, राइट। आ गया मजा, हो गया समझ में आ गया, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। चलो अब चलते हैं थोड़ा सा आगे, अब जो है थोड़ा सा कुछ पढ़ते हैं अपने लेवल का, है ना। थोड़ा सा लगे तो यार कि कुछ तो टफ पढ़ने तो बहुत आसान था, है ना, ये तो बहुत ज़्यादा आसान था।
आ जाओ बच्चों, बहुत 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 इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट एंड बच्चों कॉन्सेप्ट ये है, जब मैं न्यूमेरिकल सेशन लेके आऊंगी इस चैप्टर से इसी टॉपिक के न्यूमेरिकल्स होंगे, इस बात को ध्यान रखना, तुम्हारे एग्जाम में इसी टॉपिक से न्यूमेरिकल होंगे, ये टॉपिक समझ नहीं आएगा। अब जो बताने वाली हूँ, किसी भी बिंदु, अ, किसी भी बिंदु पर जो है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता को निकालना नहीं आएगा, गॉस थ्योरम नहीं आ पाएगी, गॉस प्रमेय नहीं आ पाएगी, गॉस प्रमेय नहीं आएगी, तुम्हारा सात नंबर चला जाएगा बोर्ड का, इस बात को ध्यान रखना, राइट। तो अब जो बता रही हूँ बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो बिल्कुल नाक कान गला खुला रखना। आ जाओ तो बच्चों लिखेंगे, लिखो यहां पर, किसी बिंदु आवेश के कारण, किसी बिंदु आवेश के कारण, आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, राइट। चलो जरा समझते हैं कि इसका मतलब क्या है, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ठीक है। किसी भी बिंदु आवेश की वजह से क्या है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। बच्चों लेट सपोज कि हमारे पास क्या है, एक बच्चों जो है क्यू मतलब एक धन आवेश है, राइट। बच्चों एक धन आवेश है और इसको हमने जो है क्यू बिंदु पर रखा हुआ बेटा, इससे लगभग हमने आर दूरी पर, है ना, इससे पी पॉइंट पर, लेट सपोज हमें इसको पी नीचे रखो, पी लिखो नीचे, हमें क्या करना बेटा, बिंदु पी पर जो है क्या निकालना है, हमें जो है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है, ठीक। इस धन आवेश के वजह से क्या करना है, हमें जो है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है इस बिंदु पी पर, ठीक। तो लेट सपोज हमने क्या किया, हम अनंत से, अनंत से हम क्या कर लेके आए, हम अनंत से किसी परीक्षण आवेश क्यू नॉट को लेकर के आए और हमने इस बिंदु पर रख दिया। अच्छा एक चीज, पहली चीज बच्चों, अनंत पर क्या इसका प्रभाव नजर आएगा? अनंत पर क्या इस धन आवेश की वजह से कोई भी प्रभाव नजर आ रहा होगा? जी नहीं। हम लोग बच्चों कहते हैं कि जो अपना जो गुरुत्वाकर्षण बल है ये अनंत तक काम कर रहा होता है, बट बच्चों सच्चाई ये है कि लिमिटेशन तक ही लग रहा होता है, बट एक सर्टेन पॉइंट तक ही लग रहा होता है, उसके बाद लगभग नगण्य हो जाता है, लगभग बच्चों जो है कोई प्रभाव नहीं है, जीरो हो जाता है। तो बच्चों हम क्या मान के चल रहे हैं कि हम अनंत से किसी परीक्षण आवेश क्यू नॉट के यहाँ पर लेकर के आए हैं और हमें देखना है कि यहाँ पर कितना क्या बेटा जो इस पॉइंट पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होगी, राइट। अच्छा सबसे पहला तो कॉन्सेप्ट बच्चों सिखाए थे तुम्हें, धन आवेश है तो बेटा दिशा किधर होगी? दिशा बेटा होगी बाहर की ओर। दिशा किधर होगी? बाहर की ओर होगी। फोर्स भी किधर लग रहा होगा? बाहर की ओर लग रहा होगा। क्या नहीं बताया था? अगर बच्चों प्लस है तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता बाहर की ओर, अगर ऋण आवेश है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता अंदर की ओर। बस इतना सी बात ध्यान रखनी है, तुम्हारा जीवन सफल हो जाएगा। नहीं, सफल नहीं होगा, आरामदायक बन जाएगा, राइट। क्वेश्चन जल्दी से सॉल्व हो जाएंगे। तो बच्चों कैसे निकालेंगे? बेटा निकालना बहुत ही आसान है। ई बराबर क्या होता है बताओ? तो तुम कहोगे मैम ई बराबर होता है एफ अपॉन क्यू नॉट। बच्चों यहाँ पर कौन सा बल काम कर रहा होगा? बच्चों अपना कूलाम बल है ना। अरे भैया दो आवेशों के मध्य, दो आवेशों के मध्य कौन सा फोर्स काम करता है? कौन सा फोर्स काम करता है बच्चों? फोर्स अपना काम करता है यार। कौन सा कूलाम बल काम करता है, है ना। निकालेंगे कितनी वैल्यू कैसे आएगी बेटा, बहुत आसान। अच्छा एक चीज और, ये बड़ा वाला क्यू है, ठीक है, ये बड़ा क्यू ये छोटा क्यू। बच्चों क्या हो जाएगा, एफ इक्वल्स टू क्या होता है, K Q one Q two upon R square. बेटा क्यू वन बड़ा वाला क्यू, क्यू टू छोटा वाला क्यू, बीच में आर स्क्वायर और बच्चों नीचे तो ये क्यू नॉट आ जाएगा। इससे बेटा क्या हो गया, बेटा दोनों ने एक दूसरे को खा पी लिया और हमारे पास एक बहुत बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया जबरदस्त बच्चों एक फॉर्मूला निकल के आ गया, मजा आ जाएगा तुम्हें समझ के। एफ इक्वल्स टू क्या हो गया, K Q upon R square. Guys most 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 important formula, ठीक है। क्या है बच्चों फॉर्मूला? तो बेटा हमारे पास फॉर्मूला आ चुका है, फॉर्मूला हमारे पास आ चुका है, क्या आ चुका है हमारे पास फॉर्मूला आ चुका है, E बराबर K Q upon R square. आसान है। अब जरा देखो ये फॉर्मूला तुमसे क्या कहना चाहता है बच्चे, इसकी भावनाएं समझो। Physics में physics is all about emotions. Ruchi ma'am भी इमोशंस के साथ ही पढ़ाती हैं और तुम भी इमोशंस के साथ पढ़ोगे तो फील कर पाओगे मेरी एक एक बात को, एक एक कॉन्सेप्ट को। सो गाइस फील करो, ये फॉर्मूला तुमसे कुछ कहना चाहता है, चिल्ला चिल्ला के तुमसे बोल रहा है कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता बेटा दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती है। दूरी जितना बढ़ाओगे तीव्रता उतनी घटती जाएगी, जितना ज्यादा दूरी तीव्रता उतनी कम। मेरे लाल, मेरे पूत, मेरे सपूत, समझ में आ रहा है बच्चा? क्या समझ में आया? समझ में आया कि बेटा जो ई है वो क्या है, दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती है। और अगर मैं तुमसे कहूं भैया ग्राफ बना लो इसका, बनाओ ग्राफ। अगर मैं तुमसे बोलूं कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता एंड दूरी का ग्राफ बनाओ, बेटा ग्राफ कुछ ऐसा बेटा बनेगा ना, कुछ ऐसा ऐसा पर वाले, अगर ऐसा कुछ ग्राफ बन रहा होगा, राइट, है ना, ऐसे कुछ ग्राफ बन रहा होगा। थोड़ा सा और अच्छा सा बनाते हैं, सुंदर मुंदर सा, ये ऐसा ग्राफ बच्चों अपने को नजर आ रहा होगा। क्या इतनी कहानी सबको समझ में आ रही है, है ना? वेरी गुड। अब बच्चों देखो, जैसा कि मैंने कहा बेटा तीव्रता क्या है, सदिश राशि है। बेटा सदिश रूप लिखो, सदिश रूप में लिखेंगे सब लोग, कोई चीटिंग नहीं करेगा, सबके सब लिखेंगे सदिश रूप में। बेटा क्या हो जाएगा, वेक्टर ई इक्वल्स बच्चों क्या हो जाएगा, K Q upon R square and बच्चों आर कैप बेटा क्या है, इसका सदिश रूप है। सो गाइस हमारे पास सदिश रूप भी आ चुका है ना, आसान है।
बहुत ज्यादा आसान है। अगर बच्चों मैं आपसे बोलूं, देखो यहाँ पर तो तुमने निकाला था किसके लिए, यहाँ पर बेटा तुमने निकाला धन आवेश के लिए। अगर तुमसे बोलूं ऋणावेश के लिए निकालो, हो हो छेदी तीव्रता भी आ गई क्या, यहाँ पे कर सकते हैं, कोने में कर सकते हैं, है ना, कोने में कर सकते हैं ना, कर सकते हैं कोने में। चलो आ जाओ, इतने में तो आ ही जाएगा, कुछ है थोड़ी उसमें। आ जाओ बच्चों, ऋणावेश के लिए देख लो, सब कुछ सेम रहेगा ऋणावेश के लिए, है ना। ये मान लो ये ऋणावेश है, तो पहले तो बच्चों तुम्हें पता है कि क्या हो रहा होगा बेटा, तीव्रता बेटा किधर होगी, दिशा किधर होगी बेटा, दिशा होगी अंदर की ओर बेटा, बाकी कुछ भी नहीं बदलेगा। वही बच्चों सेम आ जाएगा, ई बराबर क्या हो जाएगा, K Q Q naught upon R square upon Q naught, ये बच्चों कैंसिल आउट हो जाएगा, फॉर्मूला यही आ जाएगा, ई बराबर K Q upon R square. अगर बच्चों कुछ भी बदलेगा तो वो सिर्फ और सिर्फ बेटा इसका सदिश रूप बदलेगा। एंड गाइस इसका सदिश रूप क्या हो जाएगा बच्चों, तो सदिश रूप में कुछ नहीं होगा, सदिश रूप में बच्चों सदिश रूप क्या हो जाएगा, सिंपल सा ई बराबर माइनस का के क्यू अपॉन आर स्क्वायर. जल्दी देखो क्या सबको समझ में आ गया बच्चों, बहुत ही आसान था, था आसान कि नहीं था जल्दी बताओ। सब कुछ बहुत आसान था, ठीक है। ऋणावेश के लिए भी देख लिया, धनावेश के लिए भी देख लिया है। चलो अब बच्चों समझते हैं विद्युत क्षेत्र रेखाएं, जो कि बहुत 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 इंपॉर्टेंट अपना कॉन्सेप्ट है, ठीक है। इसको बच्चों जो है अपन समझ लेंगे तो हमारे बेटा जो है दो से तीन नंबर पक्के हो जाएंगे, क्योंकि आपसे एग्जाम में पूछ सकता है कि विद्युत क्षेत्र रेखाएं क्या होती हैं, इनके गुणधर्म बताइए, और ये आपसे बेटा जो है दो सवाल पूछ सकता है, या इनकी अलग अलग प्रॉपर्टी पर बेटा आपको एमसीक्यू मिल सकता है, या आपको जो है इस पर बेस्ड क्या बोलते हैं आ, कोई भी आपसे जो है टिप्पणी पूछ सकता है, कोई भी क्वेश्चन बोल सकता है, ये क्या दो नंबर का, राइट। तो आज जरा समझते हैं। अच्छा आ, रेखा बच्चों कौन वाली रेखा, ये बच्चों जो है अपनी वो जो है अमिताभ बच्चन की रेखा नहीं है बच्चे, दूसरी रेखा है, ठीक है। अच्छा रेखाओं के बेटा बारे में हमने पढ़ा हुआ है, कहाँ पर पढ़ा हुआ था, याद करो याद करो याद करो, हमने बेटा पढ़ा हुआ था चुंबक के आसपास रेखाएं होती हैं, चुंबक के चारों ओर बेटा रेखाएं होती है ना, रेखा हमेशा एन टू एस निकल रही होती है, अंदर बेटा क्या होती है दिशा एस टू एन होती है बेटा, बहुत सारी रेखाएं वहां बनाई थी और हमने सीखा था कि जहां पर रेखाएं ज्यादा होंगी वहां पर क्या होगा, चुंबकीय क्षेत्र प्रबल होगा, जहां पर रेखाओं की संख्या कम होगी वहां पर चुंबकीय क्षेत्र दुर्बल होगा, ठीक है। और बच्चों इवन हमें ये देखा था कि चुंबकीय जो चुंबकीय क्षेत्र रेखा है, अगर तुम्हें किसी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा फाइंड आउट करनी है तो भी तुम कर सकते हो, है ना। तो बच्चों बिल्कुल कुछ कुछ वैसा ही तुम्हें मिल रहा होगा यहाँ पर, है ना। आ जाओ, और कुछ कुछ बच्चों चीजें डिफरेंट भी होंगी। तो पहले तो बच्चों लिखते हैं इसकी डेफिनेशन, डेफिनेशन लिखते हैं, लिखो बच्चों डेफिनेशन क्या हो जाएगी, बहुत ही आसान। किसी आवेश के किसी किसी आवेश के चारों ओर, किसी आवेश के चारों ओर का, किसी आवेश के चारों ओर के चारों ओर विद्युत क्षेत्र को ना, का मतलब किसी आवेश के चारों ओर विद्युत क्षेत्र को, चारों ओर विद्युत क्षेत्र को, विद्युत क्षेत्र को निरूपित करने के लिए, निरूपित करने के लिए, करने के लिए खींची जाने वाली, खींची जाने वाली, खींची जाने वाली काल्पनिक रेखा है ना बेटा, वास्तविक नहीं है, खींची जाने वाली काल्पनिक रेखाएं विद्युत क्षेत्र की रेखाएं कहलाती हैं, विद्युत क्षेत्र की रेखाएं कहलाती हैं। ठीक है, फिर सुनना बेटा क्या लिखा हुआ है, किसी आवेश के चारों ओर विद्युत क्षेत्र को, किसी आवेश के चारों ओर विद्युत क्षेत्र को निरूपित करने के लिए, दर्शाने के लिए खींची जाने वाली काल्पनिक रेखाएं क्या कहलाती हैं बेटा? ये कहलाती हैं विद्युत क्षेत्र की रेखाएं। फिर से सुनना, आवेश के चारों ओर के विद्युत क्षेत्र को रिप्रेजेंट करने के लिए बच्चों क्या करने के लिए, विद्युत क्षेत्र को। अगर तुमसे पूछे कि विद्युत क्षेत्र रेखाएं क्या दर्शाती हैं बेटा, दर्शाती हैं विद्युत क्षेत्र को, राइट, निरूपित करने के लिए बेटा जिन हम काल्पनिक रेखाओं को खींचते हैं बेटा वो क्या कहलाती हैं, विद्युत क्षेत्र की रेखाएं कहलाती हैं। अब बच्चों आज एक समझते हैं इसका स्टैंडर्ड डेफिनेशन। अच्छा, अगर बच्चों आप लोगों को याद हो, है ना, हो सकता है कुछ ही बच्चों को याद हो, अगर नहीं याद है तो यहाँ पर याद कर लो, अभी अपने ट्वेल्थ में जो है ना ये टॉपिक है, ठीक है, कॉन्सेप्ट है। अच्छा तो बच्चों तुम लोगों को याद है हमने क्या पढ़ा था कि जो हमारा जो जो भी छड़ चुंबक होता है, छड़ चुंबक के पास क्या रखते हैं, एक दिक सूची रखा करते थे, याद करो। ये दिक सूची बच्चों क्या होती थी बेटा, विचलित होती थी, और इसके चलने के पथ को ही क्या कहते थे, इसके चलने के रास्ते को ही हम लोग कहते थे कि भैया ये हमारी क्या है, काल्पनिक रेखा है, राइट। बच्चों बिल्कुल वैसे ही, पहले एक बार डेफिनेशन लिखोगे ना फिर तो समझा तो मजा आएगा। लिखो एक बार लिखो इसकी स्टैंडर्ड डेफिनेशन, स्टैंडर्ड डेफिनेशन।
स्टैंडर्ड डेफिनेशन क्या कहती है? तो स्टैंडर्ड डेफिनेशन क्या है? अकॉर्डिंग लिखो, किसी एकांक परीक्षण आवेश के द्वारा, एकांक परीक्षण आवेश के द्वारा द्वारा तय किए गए पथ को पथ को विद्युत क्षेत्र रेखाएँ कहते हैं। विद्युत क्षेत्र रेखाएँ कहते हैं। सिंपल सी बात है, जैसे तुम समझो कि मैंने एक ट्रेन को छोड़ दिया, ट्रेन को छोड़ दिया, चलती हुई ट्रेन है। अब वो ट्रेन जिस भी दिशा में जा रही है, लेट सपोज़ कि ट्रेन ऐसे जा रही है, तो क्या हो गया, हमारी रेखा ऐसे हो गई, ठीक है। ट्रेन मान लो ऐसे जा रही है तो ऐसे रास्ता हो गया। तो जो बिल्कुल वैसे ही बेटा कहने का मतलब क्या है कि बच्चों एकांक परीक्षण आवेश का बेटा जो है, जो भी रास्ता तय कर रहा होगा, जो भी पथ बना रहा होगा, उससे हम क्या कहते हैं, उससे हम कहते हैं क्षेत्र, विद्युत क्षेत्र रेखाएँ कहते हैं, ठीक है। किसी एकांक परीक्षण आवेश के द्वारा तय किया गया बेटा जो पथ है उसको क्या बोलते हैं, विद्युत क्षेत्र रेखाएँ कहते हैं। अब बच्चों बहुत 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 इंपॉर्टेंट बात है कि बेटा इसमें क्या होगा, बेटा जो रेखा है बच्चों धन आवेश में क्या होगा बेटा, रेखा बाहर की ओर होगी। बेटा धन आवेश में बेटा रेखाएँ कहाँ चलेंगी, बाहर की ओर। फिर से धन आवेश के लिए बेटा क्या होगा, रेखाएँ कहाँ चलेंगी, बाहर की ओर। कहाँ चलेंगी, बाहर की ओर। बच्चों ऋण आवेश में क्या होगा बेटा, ऋण आवेश में रेखाएँ कहाँ चलेंगी, अंदर की ओर। कहाँ चलेंगी, अंदर की ओर। गाइस बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, यही हमारे काम आ रहे होंगे जब न्यूमेरिकल्स कर रहे होंगे तो, ठीक है। बच्चों ऋण आवेश में क्या होगा, रेखाएँ कहाँ चलेंगी, अंदर की ओर। धन आवेश में रेखाएँ कहाँ चल रही होंगी, बाहर की ओर। तो क्या इतनी बात सबको समझ में आ गई है, क्या इतनी कहानी सबको समझ में आ गई? आवेश की चारों ओर का जो विद्युत क्षेत्र है उसको निरूपित करने के लिए हम लोग जो रेखाएँ खींच रहे हैं, जो काल्पनिक रेखाएँ खींच रहे हैं, उन्हें क्या बेटा बोल रहे हैं, उन्हें बेटा बोल रहे हैं हम लोग विद्युत क्षेत्र की क्षेत्र रेखाएँ। और स्टैंडर्ड डेफिनेशन क्या है, एकांक परीक्षण आवेश के द्वारा जो तय किया गया बेटा जो रास्ता है, जो पथ है, उसे क्या बोल रहे हैं, विद्युत क्षेत्र रेखाएँ कहते हैं। बच्चों धनावेश में क्या होगा, बाहर की ओर, बेटा ऋणावेश में क्या होगा, अंदर की ओर, राइट। बच्चों हमने रेखाएँ समझ ली हैं बेटा, अभी रेखाओं के गुणधर्म नहीं समझे हैं, क्योंकि बच्चों वो मैं आपको नेक्स्ट क्लास में समझाऊँगी, वरना क्लास बहुत लंबी हो जाएगी और आप लोग हो सकता है कुछ बच्चे लास्ट में आके गिव अप कर दें। सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट ही बच्चों यही, और कम से कम बेटा पंद्रह बीस मिनट मुझे लगेंगे इसको अच्छे से समझाने में, राइट।
है ना। तो बच्चों लेक्चर को बहुत लंबा ना करते हुए क्रिस्प एंड बढ़िया से रखते हैं, है ना। तो बच्चों यहाँ पर हमारा जो अगला बेटा जो लेक्चर होगा उसमें लोग क्या पढ़ रहे होंगे बेटा, विद्युत क्षेत्र रेखाओं के गुणधर्म। बेटा मैं पहले ये पढ़ाऊंगी, ठीक है, विद्युत क्षेत्र रेखाओं का गुणधर्म पढ़ाऊंगी, देन बेटा हम लोग विद्युत द्विध्रुव पढ़ रहे होंगे, जो कि अगेन बहुत बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ठीक है। और बच्चों इसी के साथ जो है फिर हम लोग आगे तैयार हो चुके होंगे गॉस थ्योरम को पढ़ने के लिए। बच्चों हम लोग बिल्कुल जो है मजा आ जाएगा इस चैप्टर में, राइट। पूरा चैप्टर आपके लिए बिल्कुल ऐसे ऐसे याद हो गया ना, टिप्स पे याद हो जाएगा। तो बच्चों विद्युत क्षेत्र रेखाओं का जो गुणधर्म होगा बेटा वो मैं आपको कब पढ़ाऊंगी, वो हम लोग पढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर को, ठीक है, नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। एक बात ध्यान रखना बेटा, टाइमिंग ध्यान रखना कि इस चैनल पर जो भी लेक्चर बेटा आता है वो शाम के छह बजे ही आता है, ये बात आपको फिक्स कर लेनी है। तो बेटा आपको जो है Doubtnut class twelfth Hindi medium channel को Subscribe कर लेना है। एंड गाइज जो ये चैनल है इस पर आपको जितनी बेटा जो है क्लासेस है बेटा मिल जाएंगी, राइट, है ना, सारी बेटा क्लास आपको यहीं पर मिलने वाली है, ठीक है बच्चों। दूसरी चीज ये कि आपको जो भी गाइडेंस चाहिए, उससे बच्चों मैंने अभी एक वीडियो आपको दिया था कि क्लास ट्वेल्थ की Physics के लिए हमें कौन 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 सी किताबें पढ़नी चाहिए। अगर आपको कोई भी कुछ भी लग रहा है, कुछ भी प्रॉब्लम आ रही है कि मैम हमसे notes नहीं बन रहे, मैम हमसे रिवीजन नहीं हो रहा, मैम हमसे कॉन्सेप्ट नहीं पढ़े जा रहे, हमें बहुत टफ लग रही है Physics, कुछ भी एक्स वाई जेड जो भी आपका डाउट आता है आप नीचे कमेंट करेंगे। लेक्चर कैसा लगा है आप मुझे ये बताएंगे, आपको इस लेक्चर में सब कुछ समझ में आ गया है क्या, ये आपको कमेंट करना होगा बच्चों। देखो यार आपकी बात का हमारे तक पहुंचने का सिर्फ और सिर्फ एक ही जरिया होता है, वो होता है कमेंट। आप जो पढ़ते हैं बेटा, और ऐसा मत सोचा कि कमेंट कर दिया, देखो आपके कमेंट्स बेटा जो है सौ, दो सौ, तीन सौ, कभी कभी हजारों में होते हैं। तो बच्चों हर एक कमेंट का रिप्लाई कर पाना बहुत मुश्किल होता है। पर बच्चों मैं आपसे प्रॉमिस करती हूँ कि मैं अपनी क्लास का हर एक कमेंट पढ़ती हूँ बच्चा, मैं अपनी क्लास के नीचे का हर एक कमेंट पढ़ती हूँ बच्चा। तो आपको जो भी प्रॉब्लम आ रही है, आपको कुछ भी पूछना है, आपको कोई भी सवाल है, आप कमेंट करिए, मैं पक्का बेटा पढ़ूंगी और अपनी जो क्लासेस हैं उसको वैसे ही प्लान करूंगी, राइट। दूसरी चीज, आपको प्रॉपर हर एक क्लास के notes बनाने हैं। तीसरी चीज, हर एक लेक्चर के डिस्क्रिप्शन में होमवर्क दिया रहता है, so don't forget to do homework, ठीक है। आपको होमवर्क जरूर से जरूर करना है बच्चा, बिकॉज होमवर्क आपको ये बताएगा कि आपने इस लेक्चर में जितना भी पढ़ा है क्या आपको सबको समझ में आ गया, क्या आपको सारी चीजें आ गई हैं। तो बच्चों होमवर्क आपको जरूर अटेम्प्ट करना है, क्विज के फॉर्म में होता है। अगर आपने क्लास अच्छे से पढ़ी होगी तो आप चार पांच क्वेश्चन के आंसर बिल्कुल सट सट कर पाओगे बेटा। हार्डली पांच मिनट लगेंगे और उस पांच मिनट से ये तय हो जाएगा कि आपको ये लेक्चर कितना समझ में आ गया है, है ना। पक्का पक्का notes बनाने हैं। अगर पहले बच्चे हो, पहली बार देख रहे हो तो चैनल को Subscribe कर लो और अपने दोस्तों को ही बुलाओ जो परेशान है, उनको लेक्चर, उनको इस चैनल का लिंक भेज दो एंड सब लोग मिलकर पढ़ाई करेंगे और class 12th का बोर्ड एग्जाम फोड़ डालेंगे, यहाँ पे भी मचा देंगे। तो बच्चों मिलती हूँ अपने अगले लेक्चर में और फिर से बच्चों मिलेंगे, फिर से पढ़ेंगे। बाय बाय, टेक केयर, ख्याल रखना अपना। Bye bye and guys take care.